Hello friends, good morning. I am here with a new video. इस वीडियो में हम बहुत सी बात करने वाले हैं। पहले तो मैं आपसे कह देता हूं कि मैं आप लोगों से बहुत नाराज़ हूं। किस वजह से नाराज़ हूं ये मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको। दूसरी बात यह है कि RIE भोपाल ने BEd plus MEd integrated course का रिजल्ट तो कल ही जारी कर दिया था, लेकिन सिलेक्शन लिस्ट और वेटिंग लिस्ट में उन्होंने जारी कर दी। तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके पिछले वीडियो में जाके सारी लिस्ट देख सकते हैं या telegram channel चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, या आप चाहें तो यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये मैं बता देता हूँ आपको कहाँ पर RIE भोपाल की वेबसाइट है और यहाँ जाके आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वेटिंग लिस्ट वालों के कितने चांस हैं। और एक बात और बता देना चाहता हूँ मैं आपको कि बहुत से बच्चों की शिकायत थी कि RIE में धांधली हुई है, स्कैम हुआ है कि हमारा एडमिशन हो जाता। और पिछले दिनों भी कई एक दो बच्चों ने शिकायत की थी, तो मैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाने वाला हूं कि क्या RIE में धांधली होती है, क्या स्कैम होता है या गड़बड़ी होती है। इसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ। तो बहुत सारे बच्चों की बातें हैं कि जैसे कई बच्चे कह रहे हैं कि मेरे इतने नंबर आने चाहिए थे लेकिन उतने नंबर नहीं आए, मेरा स्कोर इतना होना चाहिए था उतना नहीं हुआ। पिछले दिनों एक शिकायत आई थी एक बच्चे की कि मेरा एडमिशन नहीं हुआ जबकि सीटें खाली हैं, एडमिशन नहीं लिया, सीटें खाली हैं। अभी कल परसों आपने देखा कि RIE भुवनेश्वर ने अपनी कोरिजेंडम लिस्ट निकाली थी, शुद्धि पत्र निकाला था कि ये ये लिस्ट वापस ले ली और दूसरी लिस्ट यानी लिस्ट को शुद्ध करके निकाला था, जो लिस्ट में गड़बड़ी थी उसको शुद्ध किया था। और ऐसे ही जो जैसे कल परसों हुआ था कि RIE ने अपना बीएड प्लस एमएड का जो रिजल्ट था, रैंक कार्ड थे, वो वापस ले लिए थे, विड्रॉ कर लिए थे और फिर कल फिर से जारी किए। तो क्या गड़बड़ी होती है RIE में? तो इसके ऊपर डिटेल से एक वीडियो बनाने वाला हूँ, तो आप मेरे साथ बने रहिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपको दिखा देता हूँ कि कितने बच्चे मेरे चैनल को बिना सब्सक्राइबर के देख बिना सब्सक्राइब किए देखते हैं। देखिए दोस्तों, मुझे आप लोगों से कोई वैसे कुछ नहीं लेना है, लेकिन इतनी तो उम्मीद करता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे प्रेरणा मिलेगी, उत्साह बढ़ेगा मेरा। ऐसा लगता है कि जैसे आप देख रहे हैं, मैं बना रहा हूं वीडियो और आप देख रहे हैं। मैं रात दिन लगा रहता हूं, आप कभी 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 दिन में दो दो तीन तीन वीडियो भी बनाता हूं। बार बार मैं वेबसाइट चेक करता हूं कि कोई बच्चों की बच्चों के लिए कोई जानकारी छूट नहीं जाए। और आप हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो ये प्रेरणा कहाँ से मिला मिलेगी, उत्साह कहाँ से आएगा? तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ।
ये देखिए दोस्तों, ये watch time from subscribers last 28 days का है। Watch time hours not subscribed, ये देखिए आप 75.1% बच्चे हैं, आप, आप लोग हैं वो बिना सब्सक्राइब किए देख रहे हैं, और जो सब्सक्राइब्ड हैं वो, वो देख रहे हैं 24.9%। तो आप देखिए जो तीन चौथाई लोग यूँ ही देख रहे हैं, एक चौथाई लोग हैं जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है वीडियो, वो, वो देख रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं, मैं आपसे फिर कहता हूँ कि इससे मुझे फ़ायदे की उम्मीद नहीं है, लेकिन मेरा उत्साह बना रहे, प्रेरणा बनी रही, इसलिए मैं कह रहा हूँ। और आपको भी समय से नोटिफिकेशन मिलते रहें, जानकारी मिलती रहे, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकॉन को भी दबाइए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि two year B Ed M Ed है, सॉरी ये इंटीग्रेटेड बी एड एम एड है, वो सिर्फ भोपाल में ही है। तो भोपाल में ही आपकी काउंसलिंग होगी और आपको काउंसलिंग टाइम है वो आपको मैंने पिछले वीडियो में बता दिया था, लेकिन आपको फिर से बता देता हूँ। ये तेईस तारीख को है, तेईस तारीख को है, यानी आज बीस है, इक्कीस और बाईस, दो दिन बीच में है। आज का दिन चला जाएगा और फिर साढ़े नौ बजे काउंसलिंग है। वेट, वेटिंग लिस्ट कैंडिडेट की काउंसलिंग है वो ढाई बजे से है, two thirty P M. Okay friends, और आपको भोपाल ही जाना है, ठीक है। तो जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनको तो जाना ही जाना है। तो वेटिंग लिस्ट वाले कैंडिडेट हैं उनमें कितने जने जाएं, ऐसे सारे के सारे जाएं, कोई केरला से आएगा, कोई वेस्ट बंगाल से आएगा, कोई आसाम से आएगा वेटिंग लिस्ट वाला, और नीचे बॉटम में है वो आए यहाँ अपना टाइम ख़राब करे और अपनी, अपना पैसा ख़राब करे, वो ठीक नहीं है। तो मैं आपको बता देता हूँ कितने जनों को आना चाहिए, कितने तक वेटिंग लिस्ट वाले हैं उनको चांस लेना चाहिए। तो ये फ्रेंड्स, ये आपकी वेटिंग लिस्ट है। तो टाइम देख सकते हैं आप, ये two thirty P M to three fifteen P M ये समय है आपका, और डेट सेम है ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर। आपको वीडियो की स्पीड धीमी लगती है, मेरे बोलने का अंदाज़ धीमा लगता है, तो आपको स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं, ठीक है। अ, मैं धीरे बोलता हूँ तो आपको लग सकता है कि सर धीरे बोलते हैं। अब ये लिस्ट में देख लीजिए, पच्चीस कैंडिडेट को तो लिया गया है। अब पच्चीस कैंडिडेट में नहीं जाएंगे तो ये लिस्ट तो पचास की है, तो पचास जनों को वहाँ नहीं जाना है। पचास जनों को मेरे विचार से आप लोग जो टॉप फिफ्टीन है, टॉप फिफ्टीन, उनके चांस सबसे ज़्यादा हैं। यहाँ तक कोई जाते हैं, जैसे प्रज्ञा परमिता यहाँ तक जाते हैं तो यहाँ के चांस ज़्यादा बनते हैं। और अगर आप यहाँ अगर आप ट्वेंटी फाइव तक जाते हैं तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन मेरा मानना है कि आप ये प्रज्ञा प्रमिता तक है तो यहाँ के चांस ब्राइट हैं, ठीक है, ये आप देख लीजिए। और ये यहाँ तक भी आप चांस लेना चाहें तो अमल प्रकाश तक चांस ले सकते हैं, यहाँ तक चांस ले सकते हैं, ठीक है। बाकी इतनी उम्मीद नहीं होती है, लेकिन टॉप फिफ्टीन को चांस लेना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे टू ईयर बीएड में जा सकते हैं और बहुत सारे बच्चे कहीं ना कहीं एडमिशन ले चुके हैं। अब ऐसे ही मैं कह देता हूँ ओबीसी कैटेगरी में भी बहुत सारे बच्चों, जैसे सीटें तो तेरह ही हैं और यहाँ पे उतने ही ले लिए हैं जितने जनरल के लिए हैं, ये फिफ्टी लिए हैं जनरल के भी। अब तेरह जनरल के जब सीटें तेरह हैं तो बस तेरह जनों के चांस और बनते हैं मेरा, मेरे विचार से, औरों के चांस कम हैं। यहाँ इनको भाग्यश्री साहू है, यहाँ तक जाना चाहिए मेरे विचार से, भाग्यश्री साहू तक, ठीक है, तो यहाँ तक जाना चाहिए। और आप चाहें तो यहाँ सोलह सत्रह तक चांस ले सकते हैं। अब चलते हैं, ये टोटल पचपन सीटें हैं, तो अब एससी को देख लेते हैं। एससी कैटेगरी की सेवन सीटें हैं, तो आप दस तक जा सकते हैं। वैसे सात तक सात सीटें हैं, तो सात तक सोमन रंजन परिता है, सौम्य रंजन परिता, यहाँ तक आप जा सकते हैं। ये आपकी लाइन खींच देता हूँ मैं आपकी, ये यहाँ तक आप जा सकते हैं। और जाना चाहें तो आप एक दो जने और भी जा सकते हैं नीचे, लेकिन मेरा पर्सनल सजेशन है कि अपना समय और पैसा बर्बाद न करें। ऐसे ही एसटी की सीटें हैं, तो एसटी की सीटें देखो, अब एससी में सात सीटें हैं और ये अब एससी में कितने जने ले लिए हैं, थर्टी फोर, पाँच गुने ले लिए हैं इसमें, सात पंचे पैंतीस और सात वहाँ है, बयालीस जने हो गए सात सीटों के लिए, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा जनों को जाने की ज़रूरत नहीं है। एसटी कैटेगरी में भी ये, ये देखिए आप कितने लिए हैं, तेईस लिए हैं, तो आप एसटी कैटेगरी में दस तक, दस तक चांस तो नहीं है, लेकिन आप दस तक यहाँ चांस ले सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। और देखिए कहीं ऐसा नहीं हो कि सर हमारा तो हो जाता, आपने नहीं कहा, आपकी वजह से रुक गए हम, तो ऐसा नहीं है। आपका मन करे तो आप ज़रूर जाइए। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में तो सीटें पाँच हैं इनकी, और यहाँ पे इनकी लिस्ट आई है बीस जनों की, तो पाँच और बीस ये हो गए पच्चीस हो गए। तो पाँच में से कोई ऐसा है कि दो तीन जने नहीं जाएंगे, बाकी दो या तीन जने हो सकता है कि मैक्सिमम तीन जने नहीं जाएं। तो आप लोग इसमें ये टॉप फाइव है या सेवन है, यहाँ तक के लोगों को जाना चाहिए, ठीक है, और बाकी को नहीं जाना चाहिए मेरे विचार से। और ये पीडब्ल्यू कैंडिडेट हैं, तो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं दिव्यांग पीएच कैटेगरी के, तो इनकी जो सीट है वो कमी है, एक ही सीट है, और फिर यहाँ पाँच लिए हैं, तो आप लोगों को यहाँ टॉप टू यहाँ पे जा सकते हैं, ये और ये चंदन कुमार भी जा सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये वाली बात है। अब मैं एक बात और बता देता हूँ, अपडेट दे देता हूँ आपको कि अब टू ईयर बीएड का रिजल्ट भी जल्दी ही आने वाला है। एमएड का आ गया है, सॉरी ये बीएड प्लस एमएड का आ गया है, अब बीएड का भी जल्दी आने वाला है और एमएड का एमएड की प्रोसेस भी जल्दी शुरू हो जाएगी। रैंक कार्ड तो आपके आ ही गए। अब आरआई भोपाल है वो बहुत जल्दी तेईस से पहले पहले ही, मैंने आपको बताया था उन्नीस को रिजल्ट आएगा बीएड टू ईयर बीएड या बीएड एमएड, तो उन्नीस को दोनों लिस्ट निकाल दी, दोनों रिजल्ट निकाल दिए उन्होंने, रैंक कार्ड निकाल दिए, तो अब वो जल्दी करेंगे और वो तेईस से पहले भी select list two year BEd की निकाल सकते हैं। तेईस से पहले नहीं निकालेंगे तो तेईस को, चौबीस को तो ज़रूर निकाल देंगे, पर मेरा मन कहता है कि एक दो दिन में वो लिस्ट निकाल देंगे, क्योंकि तेईस होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो वो लिस्ट निकाल देंगे। बच्चे जल्दी जल्दी कर रहे हैं सारा काम, क्लासेस जल्दी शुरू करवाने हैं उनको, तो जल्दी जल्दी कर रहे हैं सारा काम। ये देखो इसमें टाइम ही नहीं दिया है आपको, सिर्फ ये आज का टाइम, कल का टाइम और परसों का टाइम, फिर तो आपको पहुंचना ही है, तो दो दिन ही मानो, आज का दिन आपका चला जाएगा इधर उधर, लेकिन आज आज ही आप कागज़ बनवाना शुरू कर दीजिए, जिससे आपका काम जल्दी हो जाए। और बाईस को तो आपको चलना पड़ेगा, दूर दूर से आएंगे, कोई वेस्ट बंगाल से आएगा, आसाम से आएगा, केरला से आएगा, तो दूर दूर से आएंगे, तो उनको पहुंचने में समय भी लगेगा। ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं इतनी बात करूंगा और मैं फिर से कहता हूं आपको, मैं वीडियो बनाऊंगा और वीडियो बनाऊंगा और बार बार आपको गाइड करता रहूँगा, जितनी भी बार मुझसे होगा, संभव होगा, मैं प्रयास करूंगा कि आपको जल्दी से जल्दी अपडेट दूं। और मैं आपको ये भी बता दूं, मेरा चैनल है आरआई के बारे में जानकारी देने वाला सबसे पूरा पुराना चैनल है, ठीक है, और मैं बराबर जानकारियाँ देता रहा हूँ, ठीक, और और बातें मैं अगले वीडियो में करूँगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को।